अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Gujarati Khatta Mitha Dhokla की recipe. और ये खट्टा मीठा dhokla की खास बात यह है कि ना ही हमें इसमें बेकिंग सोडा डालना है, ना ही तो eno डालना है और ना ही इसमें घंटों तक फर्मेंटेशन लाना है। इसे हम एक खास ट्रिक से बनाएंगे जिससे ये खट्टा मीठा dhokla बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेगा। ये recipe आपको बहुत ही यूज़फुल लगेगी, इसलिए recipe को एंड तक ज़रूर से देखना। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए देख लेते हैं इसकी recipe. इसे बनाने के लिए हम एक बाउल में एक कटोरी चावल ले लेंगे और घर में जो भी चावल हम यूज़ कर रहे हैं वो चावल आप इसमें ले सकते हैं। अब वही कटोरी से हम इसमें एक कप चना दाल डालेंगे और साथ ही में हम एक कप इसमें पोहा डालेंगे। और पोहा इसमें आपको ज़रूर से डालना है क्योंकि इससे ही हमारे ये dhokla बहुत ही सॉफ्ट, स्पॉन्जी और जालीदार बनेंगे। इसे हमें दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लेना है और धो करके इसका सारा पानी छान लेना है। अब वही कटोरी से हम इसमें डालेंगे एक कटोरी खट्टा दही। हम Gujarati Khatta Mitha Dhokla बना रहे हैं, इसलिए इसमें खट्टा दही होगा तो dhokla बहुत ही टेस्टी लगेगा। और साथ ही में हम इसमें डाल देंगे चार चम्मच जितनी चीनी। और अब हम इसमें डालेंगे वही कटोरी से दो कटोरी भर के पानी और पानी को हमें गुनगुना गर्म करके डालना है। अब सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और देखिए दाल और चावल हमारे अच्छे से भीग जाए इस तरीके से हमें इसे रखना है। अब हम इसे कवर करके सिर्फ आधे घंटे के लिए रहने देंगे और आधे घंटे के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। तो देखिए दाल, चावल और पोहे हमारे बहुत ही अच्छे से भीग गए हैं और हमने इसमें गुनगुना गर्म पानी डाला था, इसलिए दाल भी हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तब हमें ये सारी चीज़ों को मिक्सी के जार में डाल के अच्छे से पीस लेना है। तो आधा मिक्सी का बाउल मैंने इसमें भर लिया है और अच्छे से पीस पाए, इसलिए थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे और अच्छे से हम इसे पीस लेंगे। तो देखिए इस तरीके से बिल्कुल बारीक ही हमें इसे पीसना है और इसकी कंसिस्टेंसी भी आप देख सकते हैं, इसी तरीके की रखनी है। तो चलिए इसी तरीके से हम सारे दाल, चावल और पोहा को पीस लेंगे। तो देखिए सारा बैटर हमारा पीस करके रेडी हो गया है। तो अब हम इसे कवर करके सिर्फ एक ही घंटे के लिए धूप में रख देंगे या तो कोई गर्म जगह पे रख देंगे। अब एक घंटे के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। तो देखिए बाउल को मैंने ढक करके सीधे धूप में ही रख दिया था और आप देख सकते हैं हमारा बैटर फूल के डबल हो गया है। और देखिए आप देख सकते हैं इसमें फर्मेंटेशन भी बहुत ही अच्छे से हुआ है। तो ये बैटर एक ही घंटे में इतना अच्छे से फर्मेंट इसलिए हुआ है क्योंकि इसमें हमने खट्टा दही, चीनी और गुनगुना गर्म पानी डाला हुआ था और ये तीनों चीज़ें जल्दी से फर्मेंटेशन लाने का काम करती है। अगर ठंड की सीज़न है और इसमें एक ही घंटे में फर्मेंटेशन नहीं आता है तो आप दो घंटे भी इसको रख सकते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छा फ्लफी हमारा बैटर यहाँ पे रेडी हो गया है। तो ऐसे बैटर में हमें ना तो बेकिंग सोडा और ना ही eno की ज़रूरत पड़ेगी। उसके बिना भी ये खट्टा मीठा dhokla बहुत ही सॉफ्ट, स्पॉन्जी और जालीदार बनके तैयार होगा। बैटर को हमें एक बार अच्छे से हिला लेना है।
और अब हम इसमें डालेंगे टेस्ट के हिसाब से नमक, आधी चम्मच हल्दी, एक बड़ी चम्मच भर के अदरक और मिर्ची की पेस्ट और दो चम्मच जितना हम इसमें तेल डालेंगे और बैटर में इसे अच्छे से हिला करके मिक्स कर लेंगे। और इसमें हमें हरी मिर्ची स्पाइसी वाली ही डालनी है क्योंकि ये Dhokla खट्टा, मीठा और तीखा होगा तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो देखिए अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है और बैटर की कंसिस्टेंसी आपके इसी तरीके से रखनी है, बहुत ज़्यादा थिक या तो पतली नहीं रखनी है। तो अब ये बैटर में हमें बेकिंग सोडा और इनो की ज़रूरत नहीं है तो इसे हम सीधे स्टीमर में ही स्टीम करने रख देंगे। तो स्टीमर में मैंने पहले से ही पानी गर्म करने रख दिया था और प्लेट को भी मैंने तेल से ग्रीस करके रख दिया था। तो प्लेट में हम थोड़ा सा ही बैटर डालेंगे और इसे हल्के हाथों से अच्छे से फैला लेना है। ऊपर से हम थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे कवर करके 10 से 12 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे स्टीम कर लेंगे। 10 से 12 मिनट के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। तो छुरी से हम चेक करेंगे तो देखिए छुरी हमारी बहुत ही अच्छे से क्लीन आ रही है, यानी Dhokla हमारा बहुत ही अच्छे से स्टीम हुआ है। तो ये प्लेट निकाल के दूसरा Dhokla भी हम इसी तरीके से स्टीम कर लेंगे। तो यहाँ पे दो प्लेट Dhokla की मैंने बना ली है। तो देखिए हमारा Dhokla का कलर भी बहुत अच्छे से आया है और ये बहुत ही अच्छे से फूले भी है। तो इसे हम छुरी से काट के पीस कर लेंगे और झटपट से इसका एक तड़का बना के रेडी कर लेंगे। तो इसके लिए हम कढ़ाई में दो से तीन चम्मच जितना तेल ले लेंगे। तेल गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें एक चम्मच राई, करी पत्ता, हरी मिर्ची और दो चम्मच जितने तिल डाल देंगे और मीडियम टू स्लो फ्लेम पे तड़के को हम आधी से एक मिनट के लिए होने देंगे। और फिर हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और तुरंत ही ये गर्मा गर्म तड़का ढोकले के ऊपर डाल देंगे और ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छा हमारा Dhokla यहाँ पे बनके रेडी हो गया है और Dhokla को मैं आपको चेक करके भी दिखाती हूँ। तो देखिए Dhokla में हमने इनो या तो बेकिंग सोडा कुछ भी नहीं डाला है, फिर भी देखिए हमारा ये खट्टा मीठा Dhokla कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है और ये Dhokla बहुत ही टेस्टी भी बनता है। तो आप भी मेरे ये तरीके से एक बार खट्टा मीठा Dhokla ज़रूर से बनाइएगा। और आज की ये मेरी रेसिपी आपको यूज़फुल लगी हो, अच्छी लगी हो, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरी चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, हैप्पी कुकिंग।